बजपन से सुनते आये हैं, हरी सबजियां हमारे सहत के लिए बहुत लापकारी होती हैं, हरी और पत्तेदार सबजियों से दिमाग तेज होता है, आखों की रोशनी बढ़ती है, सहत अच्छी रहती है, लेकिन जिन सबजियों को आप सहत का राजा मानते आये हैं, वही आपके सरीर को खोखला भी बना सकती है अब जरा साउधान हो जाईए जिन सब्जियों को आप सिहत का खजाना मान कर खाते आए हैं वह आपके सरीर को एसी तमाम बिबारियों का घर बना सकती है जिस से उबरना मुम्किन नहीं है क्या आप यकिन कर सकते हैं कि फूल गोभी वा पत्ता गोभी बैगन और भिंडी जैसी कुछ सब्जियां आपको बिमार बना सकती हैं इस सब्जियों से सरीर में ऐसे कीड़े पहुच सकते हैं जो आपको गंभीर बिमारी के आगोस में धकेल सकती हैं ऐसा हम नहीं कह रहे ये का कहना है इन सब्जियों में कीड़ा लगना आम बात है लेकिन अगर कीड़े आपके सरीर में चले गए तो फिर मुश्कलें बढ़ सकती हैं सब्जियों के कीड़े से दोरे पढ़ सकते हैं सब्जियों के कीड़े से लीवर खराब हो सकता है डाक्टरों की माने तो सरीर के अं अंगों के अंदर घुश कर आपको खोखला कर सकते हैं मैक्स अस्पताल के मेडिसीन सलाकार डाक्टर एससी मिस्रा बताते हैं कि कीड़े अकसर दिमाग में चले जाते हैं और इसके कारण एपीलपसी की बिमारी हो सकती है यही नहीं कीड़े पेट में पहुचकर उसे तो नु पहले तो हमारे सरीर में जाते हैं और फिर वह खून के जरिये दिमाग तक पहुच जाते हैं ऐसे में इंसान एपीलसपी का सिकार हो सकता है यानि उसे दोरे पढ़ने सुरू हो जाएंगे डाक्टरों की माने तो यह हालात किसी भी इंसान के बेहत खतरनाक हो सकते हैं इसके अलावा ये कीड़े पेट के रास्ते लीवर और कीड़नी को भी नुसकान पहुचा सकते हैं चिंता की बात यह है कि अगर समय रहते कीड़ों का पता नहीं चला तो मामला गंभीर हो सकता है एपेलसी भयंकर जूरूप ले सकती है कीड़नी काम करना बंद कर सकती है और सेमन करते हैं तो उससे सरीर में कीड़े पहुचने का खत्रा बढ़ जाता है तो सावधान हो जाईए और जब भी सब्जी खाएं तो उसे खूब देख भाल कर खाएं जाच परकर खाएं कहीं ऐसा नहों कि आपके सिहत का खजाना मान कर खा रहे वही सब्जियां और सलाद आपको बिमार मना बना दे भारत जैसे देशों में जहां साप सफाई पे कम ही ध्यान दिया जाता है वहां फल सब्जिया कच्चे मांस जिवारियों के घर बन जाते हैं गंदे पानी और वाता औरड के जरीये ये जिवारू सब्जियों और फलों को संक्रमित कर देते हैं इ पारे में जान लीजिए टैप वर्म सबसे खतरनाक क्रीमी है जो सबजियों और मांस में आम ताउर पर पाया जाता है ये भोजन के जरिये पहले पेट और फिर रक्त के साथ मिलकर सरीर के दूसरों हिस्सों यहां तक की मस्तिक्स में भी पहुँच जाता है इससे इंसान को नि टैप वर्म की तरह इकोली और सैलमोनेला जैसे रोग पैदा करने वाले जिवाड़ों भी बेहत खतरनाक हैं और ये रोगाड़ों भी सबजियों और फलों में पाये जाते हैं फलों सबजियों में पाये जाने वाले कोलोस्ट्रीडियम, वेलुटाइयम, सीजेला, सैलमोने जैसे जिवाड़ों भी सरीर पर हमला करने से पीछे नहीं रहते हैं। इन जिवाड़ों से संक्रमित्फल और सब्जियां छोटे बच्चों, बुढ़ों और कमजोरों लोगों के लिए ज्वादा खतरनाक होती है। डाक्टरों की सला है कि एसी सब्जियों को काटने या छिलने से पहले अच्छी तरह से धोलें। बिना धोए सब्जी, छिलने से कई बार छिलकों पर मवजूद जिवाड़ों छिलने वक्त सब्जी के भीतर आ सकते हैं। बरतन में पानी रखकर धोने के बजाए चलते नल में सब्जी धोएं। जरूरत पढ़ने पर छोटे ब्रस से सब्जियों को अच्छी तरह से साफ कर लें। यो तो सब्जी सरीर को विटामिन आयरन जैसी जरूरी पोसक तक तो देते हैं। लेकिन अगर इनकी सफाई में लापरवाही बढ़ती गई तो इस से कई तरह की बिमार आया हो सकती हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं एक और वीडियो में। तब तक के लिए नमस्ते, सानिंग आउट, बंदे मात्रम।